Shri G S institute of technology and science Indore, ये इंदौर का college है और ये सेमी ऑटो गवर्नमेंट college है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फुल्ली गवर्नमेंट नहीं, सेमी ऑटो गवर्नमेंट college है। यहाँ पे आपको पूरी डिटेल यहाँ पे दिख रही है। ये college राजीव गांधी से एफिलिएटेड है, यहाँ पे वो भी लिखा हुआ है, आप एक एक करके यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे डिपार्टमेंट कौन कौन सा है यहाँ पे आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। आइए हम आपको एक एक करके इसके बारे में पूरी डिटेल देते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं इस college में आपको किस तरह की स्कॉलरशिप प्रोवाइड कराई जाती है, कितनी स्कॉलरशिप आपको यहाँ से मिलने वाली है, एक एक करके आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक नहीं कई सारी स्कॉलरशिप प्रोवाइड कराई जाएगी। जैसे आप सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का भर सकते हैं, उसके अलावा आप कौन सी प्राइवेट स्कॉलरशिप है जिसका फ़ायदा आप ले सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसकी पूरी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। यहाँ पे आपको गवर्नमेंट स्कॉलरशिप भी दी हुई है और प्राइवेट स्कॉलरशिप भी दी हुई है। तो यहाँ पे आप एक एक करके चेक कर सकते हैं कि आप किस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको दिया हुआ है जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में है उनके लिए है, आर पी एफ के लिए है, इसी तरह से कई सारी स्कॉलरशिप है। तो उसमें आप देख सकते हैं कि किस स्कॉलरशिप के लिए आप एलिजिबल हैं, यहाँ पे उसकी पूरी डिटेल दी हुई है, एक एक करके आप देख सकते हैं। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन स्कॉलरशिप, ये भी स्कॉलरशिप मिलती है, ये सारी प्राइवेट स्कॉलरशिप है, तो आप यहाँ पे एक एक करके चेक कर सकते हैं। इसके बाद आता है इसका placement. इसका जो placement है वो हम आपको दिखा दें। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका placement दिया हुआ है। यहाँ पे दो हज़ार बाईस का placement दिया हुआ है। दो हज़ार बाईस में जो placement गया है वो आप यहाँ पे देख लीजिए, पंद्रह एल पी ए, पंद्रह लाख पर एनुअल का यहाँ पे पैकेज दिया हुआ है, पंद्रह लाख, बारह लाख, दस लाख, आठ लाख और पाँच लाख। इसके अलावा यहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी हुई है, बीटेक का है, एम बी ए का है या फिर एमटेक का है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके नीचे भी यहाँ पे दिया हुआ है पैकेज, यहाँ पे चौवालीस लाख मैक्सिमम पैकेज दिया हुआ है पर एनुअल का। इसके बाद हम आपको दिखा दें यहाँ पे इस college की पूरी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। Doctor G S institute of technology and science, ये इंदौर का college है जो नाइनटीन फिफ्टी टू में इस्टेब्लिश हुआ था। इसके बारे में यहाँ पे पूरी डिटेल दी हुई है, आप एक एक करके देख सकते हैं। बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी बीटेक के बारे में यहाँ पे आपको पूरी डिटेल दी हुई है, आप यहाँ पे एक एक करके देख सकते हैं। बीटेक में आपको कौन कौन सी ब्रांच मिलने वाली है। BTech biomedical science, civil engineering, computer science engineering, electronics and telecommunication, electrical, electronics and instrumentation, industrial production, information technology, mechanical. और यहाँ पे आपको बी फार्मा भी दिया हुआ है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बायोमेडिकल engineering.
इन सभी में आपको Admission लेने के लिए जेईई मेंस के बेस पे आना होगा। और बी फार्मा के लिए इसका जो खुद का फॉर्म निकलता है वहाँ से आप आ सकते हैं बी फार्मा के लिए। आप यहाँ पे इसकी पूरी डिटेल देख सकते हैं, एक एक करके आपको पूरे Admission का प्रोसेस यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे जो इसकी काउंसलिंग होती है, डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन, इसकी काउंसलिंग है, काउंसलिंग की ये वेबसाइट है। यहाँ पे आके आप अपने आप को रजिस्टर करके इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ एमटेक दिया हुआ है, एमटेक की एलिजिबिलिटी क्या है आप एक एक करके इसको भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे इसका भी डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन की वेबसाइट पे ही जाके इसकी भी काउंसलिंग होगी, आप यहाँ पे एक एक करके देख सकते हैं। इसके बाद आता है यहाँ पे हम आपको फ़ीस दिखाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे जो सीट रिजर्वेशन है उसके बारे में यहाँ पे पूरी डिटेल दी हुई है। एमटेक में आप गेट के बेस पे आ सकते हैं, उसकी यहाँ पे पूरी डिटेल दी हुई है। एम फार्मा भी है, आप यहाँ से एम फार्मा भी कर सकते हैं, इसकी भी एलिजिबिलिटी पूरी दी हुई है। यहाँ पे एमटेक के बारे में दिया हुआ है, आप एमटेक किस किस फील्ड में कर सकते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। अप्लाइड फिजिक्स दिया हुआ है, बायोमेडिकल engineering दिया हुआ है, सिविल engineering दिया हुआ है। आप एक एक करके देख सकते हैं कि आप एमटेक में किस किस ब्रांच में कर सकते हैं, उसकी पूरी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। आप एक एक करके यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एमएससी भी दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं एमएससी की एलिजिबिलिटी क्या है। यहाँ पे एमसीए देख सकते हैं, एमसीए भी इस college में दिया हुआ है, एमबीए दिया हुआ है। एमबीए आप डिपार्टमेंट ऑफ मैनेजमेंट स्टडी में कर सकते हैं, इसकी भी पूरी यहाँ पे डिटेल दी हुई है, आप एक एक करके देख लीजिए। यहाँ पे जो इन सब की फ़ीस लगने वाली है उसके बारे में हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं, एक एक करके आप चेक कर सकते हैं। यहाँ बीटेक में ये ब्रांच दिया हुआ है, आप देख सकते हैं बीटेक के किस किस ब्रांच में कितनी फ़ीस लगने वाली है उसकी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। यहाँ पे सेमेस्टर वाइज आपको दिया हुआ है, आप एक एक करके देख सकते हैं। फर्स्ट सेमेस्टर की जो बीटेक की फ़ीस है fifty six thousand six hundred fifty rupees है। इसके अलावा सेकेंड सेकेंड सेमेस्टर से आठवें सेमेस्टर तक की जो फीस है आप यहाँ पे देख सकते हैं उनचास हज़ार चार सौ से लेके उनचास हज़ार आठ सौ तक इसकी फ़ीस दी हुई है। इसके बाद आता है यहाँ पे आप BTech information technology and bio engineering में कर सकते हैं, उसकी जो फीस है आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट सेमेस्टर की सत्तर हज़ार छः सौ पचास रुपये है और उसके बाद सेकंड सेमेस्टर से आठवें सेमेस्टर तक तिरसठ हज़ार चार सौ से तिरसठ हज़ार आठ सौ रुपये तक इसकी फ़ीस यहाँ पे दी हुई है। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कोर्स दिया हुआ है बी फार्मा, बी फार्मा में आपकी जो फीस लगने वाली है यहाँ पे फिफ्टी सिक्स थाउजेंड छप्पन हज़ार छः सौ पचास रुपये से है। फर्स्ट सेमेस्टर की सेकंड सेमेस्टर है, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक एक करके इसकी पूरी डिटेल दी हुई है। इस college में इतनी ज़्यादा फीस इसलिए है, ये सेमी गवर्नमेंट college है, आधा गवर्नमेंट है आधा प्राइवेट college है, इसलिए इस college की इतनी ज़्यादा फीस है।
यहाँ पे आप एम सी ए की देख सकते हैं, एम सी ए की फ़ीस कितनी होने वाली है आप यहाँ पे एक एक करके देख सकते हैं। इसके नीचे पूरा डिटेल दिया हुआ है फोर्थ सेमेस्टर तक, first semester, second semester, third semester and fourth semester, इसकी पूरी डिटेल दी हुई है कितनी कितनी फ़ीस आपकी यहाँ पे लगने वाली है। उसी तरह यहाँ पे आपका एम बी ए का भी दिया हुआ है, एम बी ए का भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, first semester, second semester, third semester and fourth semester तक इसकी पूरी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। इसमें आपको पी एच डी भी मिलता है, पी एच डी के बारे में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये इसका प्रोस्पेक्टस है, यहाँ पे इसकी पूरी डिटेल दी हुई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। पी एच डी के बारे में भी दिया हुआ है, उसकी भी पूरी डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका जो हॉस्टल का है, हॉस्टल के बारे में आप देख लीजिए, यहाँ पे दिया हुआ है। जो मेस का चार्ज है फिफ्टीन थाउजेंड पर सेमेस्टर है। मेस चार्ज फॉर गर्ल्स के लिए चौदह हज़ार चार सौ रुपये है। और यहाँ पे आपको जो मेस का हॉस्टल का चार्ज देना होगा पर सेमेस्टर की वो है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये।